आज मैं आपके साथ दोपहर की थाली की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसमें हमने पलक दाल बनाया है और छोटे आलू की क्रिस्पी सी सूखी सब्जी बनाई है, जो बच्चों और बड़ों को बहुत ही पसंद आती है और दाल चावल के साथ ये सब्जी मैच भी हो जाती है। तो आज मैं इसकी दोनों रेसिपी शेयर करूँगी। तो सबसे पहले दाल बनाने के लिए हमने दो मुट्ठी चना दाल लिया है और दो मुट्ठी अरहर और मसूर दाल मिक्स है। तो इन दोनों को हमने पहले ही मिला लिया था। तो मैंने चार लोगों के लिए बना रही हूँ, तो मैंने टोटल चार मुट्ठी दाल लिए हैं। थोड़े से पालक लिए हैं, ये आप अपने अनुसार ले सकती हैं, कम ज़्यादा हो सकता है। इसे बारीक काट लिया है। सबसे पहले दाल को धुल लेंगे, कुकर में डालेंगे। अब इसमें हम दो बड़े कटे टमाटर डालेंगे, दो हरी मिर्च, तीन लहसुन की कली और कटे हुए बारीक पालक डाल देंगे। इसमें हम अभी कम पानी मिलाएंगे। तो यहाँ मैंने एक ग्लास से थोड़ी ज़्यादा पानी मिलाया है, क्योंकि पालक पकने के बाद पानी अपना छोड़ती है। अब इसमें हम आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार हमने नमक डाला है। अब इसमें हम एक छोटे चम्मच कच्चा सरसों तेल डालेंगे, इससे हमारी दाल काफ़ी टेस्टी बनेगी। और इन सबको मिलाकर हम ढक्कन लगाकर तीन सीटी मीडियम फ्लेम पे लगाएंगे। तो कुकर ने सीटी मारना शुरू कर दिया है। तो इसे हम ठंडे होने के बाद खोल के दिखाते हैं। तो ये देखिए, दाल हमारी पक चुकी है, ये अच्छे से गल गई है। तो इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो ये थोड़ी गाढ़ी लग रही है, तो अब इसमें हम गरम किया हुआ पानी मिलाएंगे। इसके लिए हम कुछ सीक्रेट मसाले तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने तवे पे एक चम्मच साबुत धनिया, आधी चम्मच काली मिर्च और आधी से आधी चम्मच हमने मेथी लिया है। इसे ज़्यादा डालने से आपकी दाल कड़वे हो जाएगी, तो आप यहाँ कम ही डालें। और हल्का भुनने के बाद हम इसमें एक बड़े चम्मच जीरा डालेंगे, तीन लौंग डालेंगे। अब इन सबको हम धीमी आंच पर भून लेंगे और ठंडे होने के बाद हम इसे दरदरा कूट लेंगे या पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ दो बार के लिए बनाया है, तो मैं इसकी आधी क्वांटिटी डालूंगी। इससे हमारी दाल काफ़ी टेस्टी लगती है और अलग सी खुशबू आती है। अब हम दाल में दो बड़े चम्मच अभी हमने जो मसाले तैयार किए थे वो डालेंगे। एक बड़े चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। इसके जगह आप इमली का पल्प भी डाल सकते हैं, या तो आप टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा दें। ये दाल खट्टी काफ़ी अच्छी लगती है। हम तड़के की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले सरसों तेल डालेंगे, थोड़ी सी जीरा, एक सूखी मिर्च और बारीक कटे हुए लहसुन डालेंगे।
दाल में हमारी हल्दी थोड़ी कम लग रही थी तो मैंने कलर के लिए तड़के में थोड़ी सी हल्दी डाला है और कश्मीरी मिर्च डाला है ताकि तड़के लगाते समय ये काफ़ी अच्छी देखने में लगे। तो ये पक चुकी है, अब हम कुकर के अंदर इसे डाल देंगे और तुरंत ढक देंगे ताकि इसकी फ्लेवर बाहर ना जाए। तो लीजिए, तैयार है हमारी पलक दाल की रेसिपी। अब इसके साथ खाने के लिए हम छोटे आलू की ड्राई सब्ज़ी तैयार कर लेते हैं। तो ये मैंने नए आलू लिए हैं और इसके हम, इसको हम चिप्स की तरह काट लेंगे, लेकिन चिप्स से पतली नहीं काटेंगे, ये थोड़ी मोटी ही कटती है। तो इस तरह से हमने सारे आलू को काट लिया है और इसे हम दो से तीन पानी धो लेंगे ताकि काटने के बाद जो इसकी स्टार्च निकल जाती है वो धुल जाए और धोने के बाद हम प्लेट में छान लेंगे। इस रेसिपी में आप छिलके के साथ ज़्यादा यूज़ करें क्योंकि छिलके से ही ये क्रिस्पी बनती है, बिना छिलके के ये टेस्टी नहीं लगेगी। तो मैंने छिलके के ही साथ इसे काटा है। तो कढ़ाई में थोड़े से सरसों तेल डालेंगे। यहाँ मैंने तड़के में सूखी लाल मिर्च, आधा टीस्पून जीरा, आधा टीस्पून काली मिर्च और थोड़ी सी मैंने मेथी के बीज लिए हैं। अब तेल में इसको डाल के हम चटकने देंगे। इतने ही मसाले में हमारी ये सूखी सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी बनती है। तो अब इसमें हम कटे हुए आलू को डाल देंगे और बिना ढके इसके मॉइस्चर को थोड़ा सूखने देंगे। इसे हम बीच-बीच में ढक लेंगे। अब इसकी मॉइस्चर थोड़ी कम हो गई है, सूख चुकी है। तो अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक मिलाएंगे और धीमी आंच पे 15 से 20 मिनट इसे भूनेंगे ताकि ये थोड़ी क्रिस्पी हो जाए। आप इसे ढककर भूनेंगे तो आपकी सब्ज़ी जो है क्रिस्पी नहीं बनेगी, इसलिए कोशिश करें कि आप इसे खुले में ही भूनें। तो मैंने इसी तरह से भून लिया है। 15 से 20 मिनट के लगभग हो चुके हैं। तो ये कुछ इस तरह से दिखने लगेगी। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो यहाँ मैंने आज दाल, चावल और पापड़ के साथ सर्व किया है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और हाँ, बेल बटन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको मेरी रेसिपी की न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.